tiger 3 में होगा salman khan का 10 मिनट का धमाकेदार एंट्री सीक्वेंस, मनीष शर्मा ने किया खुलासा। salman khan उर्फ टाइगर वापस आ गए हैं। वह वाईआरएफ स्पाई यूनिवर्स की नवीनतम पेशकश tiger 3 में सुपर एजेंट टाइगर के रूप में अपनी भूमिका को फिर से निभाने के लिए तैयार हैं। अगर आपको याद हो तो टाइगर फ्रेंचाइजी की पिछली दो फिल्मों में उनके जबरदस्त एंट्री सीन थे और हमें पता चला है कि tiger 3 में salman khan का 10 मिनट का एंट्री सीन होगा। निर्देशक मनीष शर्मा ने खुलासा किया, salman khan ने हमें अनगिनत यादगार इंट्रो सीक्वेंस दिए हैं। यह उन प्रतिष्ठित क्षणों में से एक है जिसका सलमान के प्रशंसक और हिंदी फिल्म प्रेमी इंतजार करते हैं और पिछली किश्तों में टाइगर के रूप में उनकी प्रविष्टि मनमोहक रही है। इसलिए यह जरूरी था कि हम salman khan की शैली के अनुरूप कुछ अनोखा तैयार करें और फिर भी tiger 3 में उनकी एंट्री के लिए इसे इस दुनिया से एक एक्शन तमाशा बनाएं। वह आगे कहते हैं, प्रतिभाशाली और उत्साही दिमागों का एक समूह हमारे कुछ बेहतरीन एक्शन, स्टंट, पकड़ और प्रभाव एक साथ आए और 10 मिनट का ब्लॉक तैयार किया जो टाइगर की प्रविष्टि के साथ न्याय करता है। एक प्रविष्टि जो टाइगर के साथ न्याय करती है। यह परिचय अनुक्रम फिल्म का मुख्य आकर्षण है और इसमें एक रोमांचक एक्शन अनुक्रम शामिल है जो भाई के प्रशंसकों को याद दिलाता है कि टाइगर कितने अच्छे हैं। चूँकि एक्शन थ्रिलर tiger 3 में कुछ लुभावने एक्शन सीक्वेंस हैं, जैसे कि बाइक और कार का पीछा करने के सीक्वेंस, फिल्म में एक प्रमुख छत पर सीक्वेंस है जिसे सिल्वर स्क्रीन पर वास्तविक और कच्चा दिखाने के लिए सलमान ने खुद ही प्रदर्शन किया है। इस सीक्वेंस को परफॉर्म करते वक्त सलमान घायल हो गए थे। व्यापक एक्शन सीक्वेंस, जिसे फिल्म का मुख्य आकर्षण कहा जाता है, सुरक्षा के साथ किया गया था, लेकिन इसके बावजूद एक्शन सीक्वेंस के दौरान सलमान का कंधा घायल हो गया। मनीष आगे कहते हैं, रविवार को इस सीक्वेंस पर दर्शकों की प्रतिक्रिया देखना बहुत रोमांचक होने वाला है। मुझे याद है कि जब salman khan स्क्रीन पर आए थे तो दर्शकों ने कितनी गर्जना की थी और सीटियां बजाई थी, और जब tiger 3 इस रविवार को सिनेमाघरों में आएगी तो मैं उनके साथ जश्न मनाने के लिए और इंतजार नहीं कर सकता। आदित्य चोपड़ा द्वारा निर्मित tiger 3 इस रविवार 12 नवंबर को हिंदी, तमिल और तेलुगु में रिलीज होने के लिए तैयार है। एक था टाइगर, टाइगर जिंदा है, वॉर और पठान के बाद वाईआरएफ स्पाई यूनिवर्स की यह पांचवी फिल्म है और यह पहली बार salman khan, शाहरुख खान और ऋतिक रोशन को एक साथ एक फिल्म में लाएगी। और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें Movie Talkies, साथ ही अपने कमेंट्स लिखना, लाइक करना और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।